दोस्तों, आज की कहानी है बहुरानी तुम आए दिन बीमार पड़ जाती हो। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। नीता को आज सुबह से अपनी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी, लेकिन सुबह दोनों बच्चों और पति नीरज का टिफिन बनाना, बच्चों को तैयार करके स्कूल बस तक छोड़ना, इसके बाद सास ससुर और दादी सास को चाय नाश्ता देना, ये सब काम उसने किसी तरह निपटाए। खुद जब चाय लेकर बैठी और चाय का एक घूंट भरा तो चाय नीम जैसी कड़वी लगी। उसने चाय फेंक दी और अपने कमरे में जाकर लेट गई। अब तक उसे काफी ठंडी लगने लगी थी और 104 डिग्री फीवर चढ़ आया था। उसने थर्मामीटर का पारा डाउन किया और राधा को आवाज़ देकर बुलाया। राधा उसकी घरेलू सहायता थी। भाभी आपको क्या हुआ? राधा ने आती पूछा। बुखार आ गया है राधा, आज तुम मम्मी जी से पूछकर खाना बना लेना, मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही है। आप आराम की कीजिए, खाने की चिंता न करिए, वो हम सब कर लेंगे। आप भैया से बोलकर अपने लिए दवा मंगा लीजिए, ठीक हो जाएगा शाम तक। तुम मेरी चिंता न करो, बस काम देख लो, क्योंकि पापा जल्दी खाना खाते हैं। ठीक है भाभी, अपना ध्यान रखना, कहकर राधा किशन की तरफ चली गई। कहने को तो नीता ने कह दिया कि शाम तक ठीक हो जाएगा, लेकिन उसको लग रहा था कि उसका सर दर्द की वजह से फटा जा रहा, पूरे बदन से आग निकल रही है, पूरा बदन टूट रहा। जब उसकी सहन शक्ति जवाब दे गई तब उसने अपनी सहेली रिया को फोन अपनी पर अपनी सारी स्थिति बताई और दवा पूछी। रिया सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं। वह ये सुनते ही अपनी गाड़ी से नीता के घर आ गई और जब उसने नीता को देखा तो आश्चर्यचकित रह गई। इधर काफी दिनों से काम की अधिकता की वजह से दोनों सहेलियों की मुलाकात नहीं हुई थी। नीता की आंखों के नीचे काले घेरे पड़ गए थे, होंठ में पपड़ी जमी थी, आंखें सफेद और अंदर को धंस गई थी। नीता, तुमने अपनी ये क्या हालत बना रखी है, तुम अपना जरा सा भी ध्यान नहीं रखती हो। अपना ध्यान तुम तुम्हें खुद ही रखना पड़ेगा, सबके साथ साथ खुद के खान पान का भी पूरा ध्यान दो यार। तीस साल की उम्र में पचास की दिखने लगी हो। मुझे क्या हुआ, अच्छी खासी तो हूँ। अगर मैं बीमार न पड़ती तो मेरी प्यारी शैली मेरे पास आती क्या? नीता उठने की कोशिश करते हुए बोली, तुम चुपचाप लेटी रहो, मैं ये दवा दे रही हूँ, इसे छह छह घंटे में लेती रहना। खाने में केवल जूस, फल और दलिया ही लेना। चौबीस घंटे में फीवर कम न हो तो हॉस्पिटल आकर ब्लड की जांच करवा लेना। अच्छा मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखना। जाते जाते रिया ने नीता की सास से कहा, माँ जी नीता को बहुत तेज बुखार है, मैंने दवा दे दी है, फल या जूस देने के बाद उसे दवा दे दीजिएगा। उसके शरीर में ब्लड की बहुत कमी है, उसके खाने पर भी विशेष ध्यान देना पड़ेगा। जब देखो तब महारानी जी बीमारी पड़ी रहती हैं, आपने भी काम किया है पर इनकी तरह आए दिन बुखार का बहाना बनाकर बिस्तर में नहीं पड़े रहते थे। नीता की सास बड़बड़ाती जा रही थी और चावल साफ करती जा रही थी। बहू, मैं और तुम्हारी दोनों ननदें तुम्हारे साथ काम करवाते रहते थे, बीमारी बताकर आती हैं क्या? नीता बेचारी सुबह से अकेले सारे काम करती है, अब उसको आराम कर लेने दो। दो चार दिन राधा खाना बना तो रही है। नीता की दादी सास वसुधा ने कहा तो सुमन नीता की सास पैर पटकते हुए अंदर चली गई। शाम को नीरज के आती बच्चों सात साल की रूही और पाँच साल के शौर्य ने बताया कि पापा मम्मी की तबीयत खराब है, वह लेटी हैं। नीरज को देखती उसकी मम्मी बोली, फिर महारानी की तबीयत खराब है, जाओ देखो जाकर। नीरज ने देखा कि नीता को बहुत तेज फीवर है। उसने पूछा, कुछ दवा ली? हाँ सुबह खाई थी, रिया आई थी वही देकर गई है। नीता ने कहा, चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, हॉस्पिटल चलना। नीरज ने कहा, मैं ठीक हो जाऊंगी, आप परेशान न हो, मम्मी जी गुस्सा होगी हॉस्पिटल जाने में। नाराज हो तो होती रही, तुम तैयार हो जाओ। नीरज पत्नी को लेकर हॉस्पिटल गया। वहां उसकी कई जांचें हुई और नीता को एडमिट कर लिया गया, क्योंकि सारे परिवार का ध्यान रखने वाली नीता खुद के खाने पीने का कभी ध्यान ही नहीं रखती थी। परिणाम स्वरूप उसके शरीर में ब्लड की बहुत कमी थी। दो दिन बाद नीता स्वस्थ होकर घर आ गई। सुमन ने कहा, नीता मुझे क्षमा कर दो, अब मैं घर के काम में तुम्हारी मदद कर दिया करूंगी। जब तक पूरी तुम पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती मैं राधा की मदद से खाना बना लिया करूंगी। भाभी मैं भी अपने सारे काम खुद से कर लिया करूंगा। नीता का छोटा देवर पंकज बोला, भाभी शाम का खाना मैं बना लिया करूंगी, इसी बहाने खाना बनाना भी सीख जाऊंगी। नीता की ननद नीरज ने कहा, मैं बाजार का काम कर लूंगा। नीता के ससुर बोले, मैं सबके कपड़े फोल्ड कर दिया करूंगी, इससे तुम्हारी कुछ मदद होगी ना बहू।
जी दादी माँ कहकर नीता ने हाँ में सिर हिलाया। ये बंदा हर समय आपकी खिदमत में हाजिर रहेगा। नीरज ने ये वाक्य इतने नाटकीय अंदाज में सर झुकाकर बोला कि घर में कोई भी बिना हंसे न रह सका। दोस्तों, बहुओं से सिर्फ काम और सेवा की अपेक्षा की जाती है। उनकी बीमारी में लगता है कि ये उनका नाटक है। यदि घर के सभी सदस्य मिलजुल कर घर के कार्यों को कर ले तो किसी एक के ऊपर काम का बोझ नहीं पड़ेगा और बहू भी हमेशा खुश और स्वस्थ रहेगी। बहू को भी घर के बाकी सदस्यों के साथ साथ खुद के खाने पीने का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि वह परिवार की धुरी है। जब वह स्वस्थ रहेगी तभी परिवार के सभी सदस्यों का समुचित ध्यान रख पाएगी।